मेरे प्यारे बैन भाई जोर मेंतरो केसे हूँ? आप आज हम बात करने वाले हैं से ब्लोट एक फाइम डैड अमजी टैबलेट के बारे मैन इस टैबलेट को कप केसे हो? उसे नहीं करना शेहिए से वडिमांपुरी जान गाय जाने वाले हो? या फिर vaginal disease होना उसमें भी आप इसको ले सकते हो डॉक्टर इसकी सलहा दे सकता है या गोना हो इना इसमें भी आप इसको ले सकते हो या PID होना इसमें भी डॉक्टर आपको लेने की सलहा दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों महिलो के कमर दर्द होना या फिर उनके पिछल स्पाइन के हिस्से में दर्द होना उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहाद दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों डॉक्टर इसको यूरीन इंफेक्शन में भी दे सकता है और इसी के साथ स उसमें भी डॉक्टर इसको सलहा देने की दे सकता है और इसी के साथ साथ जुखाम हो गया हो उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहा दे सकता है या गोनोकोया लंग्स इंफेक्शन हो गये हो उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहा दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों सर्विटाइटिस लंग्स यानि की सूजन आ जाना फिफडो पर सूजन आ जाना पानी आ जाना पस भर जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या पिनी मोनिया हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या भॉरऑन काईटिस हो जाना, खांसी हो जाना, हाट्रैक कम हो जाना, इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है। टाइफएड जादे हो जाना इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है और इसी के साथ चाती में पेन हो जाना यानि की चाती में खांसते वक्त पेन होना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या बुखार के कारण चाती में दरद हो जाना उसमें भ फिर बोरोनकाइटिस यानि की सांस की नली में सूजन और एंठन सा पन हो जाना इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या फिर टाइफाइड फिवर हो जाना टाइफाइड फिवर में होता क्या है मासपेशियों में दर्द होने लगता है हाथ पेव में जलन सी मह पहसुस होने लगती है इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है ये भी वहाँ पर काफी अच्छा फाइदमन देखा गया है या दोस्तों फिर दोस्तों ENT इंफेक्शन हो जाना यानि कि आपके कान में अगर मौाद आ रही हो माद आ रही हो या फुनसी निकल गई हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या नोजिया हो गई हो बार बार जुखा मुरा उसमें भी आपको डॉक्टर देने की सलाह दे सकता है या शोफ्त इंफेक्शन हो गया हो उसमें भी डॉक्टर आपको इसको देने की सलाह दे सकता है या इसकीन इंफे आपने के बार देखा होगा जादे नजला होने के कारण या गले में एक खरास होने के कारण कभी कबाग आपके टونसिल होने लगते हैं उसमें भी एक आफित फाइदे मन सामने देखने को मिला है और इसी के सासाथ आई इंफेक्शन हो जाना, या फिर आई फ्लूग जो अभी पीचे चला था, वह हो जाना, उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाद दे सकता है, या चोट लग जाना, इंजिरी हो जाना, इंजिरी यानि की चोट लग गई हो, कहीं से जखम हो गया और टा infection हो जाना चोटे चोटे टिक के infection हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाथ दे सकता है या फिर IV injection लगाया हो cannula लगाया हो cannula निकालने के बाद उसका काम complete होने के बाद वहाँ पर सूजन आ गई हो उसमें भी डोक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है या फिर इंजिरी हो जाना हाड इंजिरी हो जाना उसमें भी डोक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है या फिर ओपलेशन के बाद टांके कटने के बाद वहाँ पर सूजनसी आ जाना उसमें भी डोक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है एक बीमारी है दोस्तों Middle Ear Infection इसमें भी आप इसको ले सकते हो इसमें भी डोक्टर आपको देने की सलहा दे सकता है या फिर दोस्तों Middle Ear Infection हो जाना इसमें भी डोक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है मेरे प्यारे भेनों भाईयों आपको दो बात विसेस रूप से ध्यान रखनी है नमबर वन अगर आप इस प्रोडेक्ट का यूज कर चुके हैं और आपको कोई भी परिशानी है किसी भी तरह के का अन्य शाय डिफेक्ट दिखा है तो घबराएं नहीं तुरंट इस प्रोडेक्ट को लेना बंद कर दे और अपने डोक्टर से संपर्क करें नमबर टू किसी भी परकार की अन्य मेडिशीन या किसी भी अन्य परकार का कोई भी प्रोडेक्ट अपने डोक्टर के सलहा के नहीं लानी चाहिए क्योंकि मरीज की पैशेंट की उमर अकोडिंग अंदर बोडी में क्या चला है क्योंकि दोस्तो हर आदमी के अंदर अलग अलग हार्मोन्स होते हैं उनके हार्मोन्स के उपर उनकी उमर के उपर उनके वजन के उपर उनकी जाच करवाने के बाद डोक्टर दवाया देता है इसलिए दोस्तों पहले अपने डोक्टर से प्रामर्स यानी की संपर्क करें क्योंकि दोस्तों जान है तो जान है वरना सब मिट्टी समान है उम्मीद करता हूँ दोस्तो अब आप समझ गए हो